गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम class 9th की social science की worksheet नंबर 58 को कंप्लीट करेंगे। बेटा ये आपके भूगोल के चैप्टर 2 भारत का भौतिक स्वरूप से रिलेटेड है और इस worksheet में हम इस चैप्टर से रिलेटेड मैप वर्क को कंप्लीट करेंगे। बेटा आपको यहाँ पर इंडिया का पॉलिटिकल मैप यानी कि भारत का राजनीतिक मैप दिया गया है और कुछ पॉइंट्स यहाँ पर हमें दिए गए हैं जो हमें इस मैप पर शो करने हैं। पहला पॉइंट है बेटा हमारा अरावली पर्वतमाला, सेकंड अनाईमुदी पर्वत चोटी, थर्ड है छोटा नागपुर का पठार और फोर्थ कोंकण तट, फिफ्थ है पश्चिमी घाट। तो ये सभी पॉइंट्स जो है हमें इस मैप पर शो करने हैं। बेटा आपकी बुक में मैप दिया गया है इस चैप्टर में, उसमें आपको ये सारे पॉइंट्स शो किए गए हैं। आप अपनी बुक में ध्यान से देखेंगे, मैं आपको यहाँ पर भी वो मैप दिखा देती हूँ। बेटा ये मैप है आपका, आपके चैप्टर में ये दिया गया है, इसमें ये सभी पॉइंट्स दिखाए गए हैं। तो मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाती हूँ इसको। पहला पॉइंट है हमारा बेटा अरावली पर्वत श्रेणी। तो अरावली पर्वत श्रेणी जो है ये यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये दिखाई गई है ये रही, जो कि राजस्थान के मध्य में है। उसके बाद बेटा हमारा सेकंड पॉइंट है छोटा नागपुर। तो छोटा नागपुर यहाँ पर अगर हम आते हैं झारखंड के पास, जो कि यहाँ पे पश्चिम बंगाल का भी हिस्सा लगता है, छत्तीसगढ़ का, बिहार का ये थोड़ा हिस्सा यहाँ पर लगता है। तो ये है हमारा छोटा नागपुर का पठार। उसके बाद अनाईमुड़ी पर्वत श्रेणी जो है बेटा यहाँ पर नीचे अगर हम दक्षिण में आते हैं भारत के, तो यहाँ पर ये आपका पॉइंट है अनाईमुड़ी पर्वत जो है। और ये जो है बेटा दक्षिण भारत की जो है सबसे ऊंची चोटी है, जिसे ट्रायंगल से दिखाया गया है यहाँ पर ये इस तरह से। उसके बाद पश्चिमी घाट, बेटा ये जो रेड लाइन से हमें दिखाया गया है ये जो एरिया है ये हमारा सारा क्या है, पश्चिमी घाट। अब पश्चिमी घाट और अरब सागर का ये जो एरिया है इसके बीच में ये जो हमारे एक पतली सी जो पट्टी बनी है इसे हम कहते हैं बेटा पश्चिमी तटीय मैदान। अब पश्चिमी तटीय मैदान जो है इनको तीन भागों में बांटा गया है। पहला जो है बेटा हमारा महाराष्ट्र से लेकर गोवा तक, यह है हमारा कोंकण तट, यह हमारा पूछा गया आपसे मैप में। उसके बाद जो हमारा कर्नाटका से लगता हुआ जो हिस्सा है, जो वहाँ पर जो विस्तार है उसको हम कहते हैं कन्नड़ तट, और जो केरल में विस्तार है इसको हम कहते हैं मालाबार तट। तो ये हमारे पांचों पॉइंट्स जो है कवर हो गए इस मैप में। आपको ध्यान से इनको अपने मैप में फिल करना है और उसको कॉपी में पेस्ट भी करना है। अब यहाँ पर हमें कुछ क्वेश्चंस दिए गए इस मैप से रिलेटेड। कराकोरम श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो बेटा ये हमारे यहाँ पर कराकोरम श्रेणी है और अगर हम इसको देखें तो इस कराकोरम श्रेणी में यहाँ पर आपको दिखाया गया है के टू। तो ये हमारी जो कराकोरम श्रेणी है उसकी सबसे ऊंची चोटी है।
नेक्स्ट question है बेटा, नर्मदा और तापी नदियों के बीच में कौन सी पर्वत श्रृंखला स्थित है? तो बेटा यहाँ पर देखिए, ये जो है हमारी नर्मदा नदी है और ये है हमारी तापी नदी। तो इसके बीच में यहाँ पर हमें दिखाया गया सतपुड़ा श्रेणी। तो इन दोनों नदियों के बीच में जो है सतपुड़ा पर्वत श्रेणी आती है बेटा। उसके बाद नेक्स्ट question है बेटा हमारा, विंध्य श्रेणी के उत्तर में कौन सा पठार स्थित है? तो यहाँ पर बेटा ये हमारी विंध्य श्रेणी है और विंध्य श्रेणी के उत्तर में ये है हमारा मालवा पठार। नेक्स्ट question है बेटा, कोरोमंडल तट के पास स्थित भारत के दो राज्यों के नाम लिखिए। तो अगर हम भारत के यहाँ पर दक्षिण भाग में आते हैं पूर्वी घाट की तरफ, तो यहाँ पर ये है हमारा कोरोमंडल तट और कोरोमंडल तट जो है बेटा यहाँ पे तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, तो इसके उसमें ये दो राज्य आते हैं, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट question है बेटा, पूर्वी घाट भारत के मानचित्र में किस दिशा में स्थित है? बेटा ये हमारा मैप है और इस मैप में ये है हमारे पूर्वी घाट। तो पूर्वी घाट जो है बेटा हमारे भारत का ये हिस्सा जो है हमारा दक्षिण दिशा है और दक्षिण दिशा में भारत में ये कौन से साइड पर है? पूर्वी दिशा में। तो ये है हमारा दक्षिण पूर्वी दिशा में पूर्वी घाट। I hope बच्चों आपको ये मैप क्लियर होगा अच्छे से। इन सभी क्वेश्चंस के answer मैं आपको रिटर्न में भी दे देती हूँ। फर्स्ट question का answer था हमारा केटू, सेकंड सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला, थर्ड मालवा का पठार, फोर्थ आंध्र प्रदेश तथा तमिलनाडु और फिफ्थ question का answer है दक्षिण पूर्वी दिशा में। यहाँ worksheet के एंड में हमें एक कोविड से संबंधित जो है संदेश दिया गया है, नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोएं। तो बेटा हम सभी को कोविड से बचने के लिए नियमित रूप से बार-बार अपने हाथों को साबुन और पानी से धोना चाहिए। यहाँ पर हमारी ये worksheet कंप्लीट होती है। बेटा अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको worksheet अच्छी लगी है, वीडियो अच्छी लगी है, worksheet समझ आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको time से मिल सके। बाय बाय बच्चों, have a good day प्यारे बच्चों।